केंदरी क्रीमंती अमीशा राजनद गाउं के कवरधा के दोरे पर आने वाले थे जिनका वह दोरा रद हो गया इस पर कॉंग्रेस ने दावा किया है कि बीजेपी को पता है कि वह 36 गड़ में हारने वाली है इसलिए अमीशा का दोरा रद किया गया है कॉंग्रेस प्रदिस अ बीजेपी इस समय राजनगाउं सीट हो या अनी सीटों पर हारने जा रही है यही वज़े है कि ग्रीमंत्री को अपना दौरा रद करना पड़ा आज अमित साथी का दौरा रदोना इसका मतलब सीधा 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 साफ है कि राजनांद गाउं के कवरदा जिले में आना था और यही कि राजनांद गाउं सीट बारती जन्ता पार्टी बुरी तरह से हार रही है यह भारती जन्ता पार्टी को भी पता है अमित साथ को भी पता है इसलिए अमित साथी इस दोरे से अपनी कन्नी काट लिए और भारती जन्ता पार्टी शुरू से मैं कह रहा हूं कि इस समय चाहे राजनांद गाउं सीटो चाहे अन्य सीटो पे हो कि 36 गड़ से भारती जंता पार्टी हारने जा रही है और इसी का नतीजा है कि ग्रीह मंत्री जैसे रतिकों की राजनाद गाओं कवरधा में अपनी कारेक्रम को रद करना पड़ रहा है भारती जन्ता पार्टी को जन्ताग पार जाने के लिए कोई भी मुद्दा नहीं है, महंगाई, बेरोजगारी, कालाधन, या विकास को लेकर वो जन्ताग बीच में नहीं जा पारी है, इसलिए भगवान राम का नाम का सहरा लेकर भारती जन्ता पार्टी जन्ताग बीच में जा रही है, आस्ता अपनी जगा पे हैं, लेकिन इस समय देश की जन्ता, 36 गड़ के जन्ता, पुरी तरह मन बना चुकी है, कि कॉंग्रेस पार्टी को समर्थन और आसिरवाद दे रही है, इसलिए भारती जन्ता पार्टी बुरी तरह से तरही हुई है, इसलिए आस्ता के नाम से फिर जन्ता तो एक खिलवार करने का काम कर रही है, इसका चुनाओ पे कोई असर नहीं होगा, चुनाओ पे महंगाई, बेरोजगारी, जिवा, किसान, ये सबसे बड़ा मुद्दा है, और कॉंग्रेस पार्टी ने इन मुद्दों को लेकर जन्ता के बीच में हम जा रहे हैं, तो निशित्रूप से इसका ज़्यादा असर जन्ता के उपर पढ़ रहा है, और कहने कहीं इस समय जन्ता ने, 36 गड़ की जन्ता ने और देश की जन्ता ने मन बना लिया है, कि कॉंग्रेस की सरकार बनाना है,